आज मेरे बदन में बहुत दर्द हो रहा है, पता नहीं क्या हो गया है। सोचती हूँ बहू को बुलाऊं और पैर दबवाऊं उससे। लक्ष्मी बहू, ओ लक्ष्मी बहू, इधर आना जरा बेटा।
हाँ माँ जी बताइए क्या हुआ?
अरे लक्ष्मी बहू, बेटा मेरे पैरों में पता नहीं क्या हो गया है, बहुत स्वेलिंग आ गई है, बहुत दर्द हो रहे हैं, थोड़ा सा दबा दो, बहुत बदन टूट रहा है, पता नहीं क्या हुआ है।
काम के टाइम पे तो माँ जी हम ही याद आते हैं ना, वैसे तो सुनता बहू सुनता बहू, हमसे नहीं होता पैर वैर दबाना, सुनता बहू को बुला लो वो दबा देगी।
अरे बेटा ऐसा कुछ नहीं है, हमारे लिए सुनता हो चाहे लक्ष्मी हो चाहे वो कोई भी हो, छोटी बहू को भी हम एक ही समान मानते हैं, ये तुम्हारी सोच का फ़र्क है, हैं? बतासिया को देखो, हमारे लिए तुम तीनों बहुएं बराबर हो, ऐसा कुछ नहीं है। ये सोच अपने दिमाग से निकाल दो लक्ष्मी बेटा।
वैसे तो माँ जी सारा काम हम ही करें, नहीं जब से सुनता बहू आई तब से तो हम ही कर रहे हैं ना, तो सुनता बहू से बोल दीजिए वो कर देगी।
ठीक है बेटा, जैसा तुम्हारा मन करे, ना दबाओ, जाओ तुम यहाँ से। चलो सुनता को ही बुला लेते हैं।
हाँ तो ठीक है, फिर हम जा रहे हैं। अरे काकी क्यों लेटी हो, तबीयत सही नहीं है क्या?
कौन है बेटा, क्या हुआ? हाँ बेटा थोड़ी तबीयत सही नहीं है, बताओ कोई काम था?
हाँ काकी मम्मी ने भेजा है कि ब्लाउज लेते आओ, ब्लाउज बन गया क्या काकी?
अरे बेटा कहाँ बन गए ब्लाउज, हमारी तबीयत देख रहे हो सही नहीं है बिल्कुल, एकदम से हमारा बदन टूट रहा है। अपनी बहू से कहा लक्ष्मी से, वो हमसे लड़ पड़ी। आज देखो लक्ष्मी बहू हमसे लड़ गई, कह रही है कि हमारे पास टाइम नहीं है। देखो तो क्या जमाना आ गया है।
अरे कोई बात नहीं काकी, लाओ हम दबा देते हैं आपके पैर।
अरे नहीं बेटा तुम नहीं, हम ऐसे ही ठीक हो जाएंगे, दवा ववा खा लेंगे, हम सही हो जाएंगे, तुम परेशान मत हो।
ऐसी कोई बात नहीं है काकी, आप भी तो मेरी माँ समान हो, मैं भी तो अपने माँ के पैर दबाता हूँ, आप भी माँ वो भी माँ, माँ तो माँ होती है ना। मैं कहा चलो।
ठीक है तो बेटा, मेरे पैर तो वैसे ही दर्द हो रहे हैं, मरी जा रही हूँ दर्द की मारे, दबा दो।
अरे वाह, आज तो बढ़िया घोड़ा मिला, टिक टिक घोड़ा, ओए ओए टिक टिक घोड़ा घोड़ा, ए बोलता क्यों नहीं घोड़ा? ये घोड़ा ही बड़ा हुआ है, बोलता ही नहीं। बेबी मेरे बर्थडे पे तुम क्या दिलवाओगे, ब्रेकअप हो जाएगा खाली हाथ जो आओगे। रोहतक तेरा सूट समा तू जच्चरता मैं घाघरा, जानी मैं तेरी लाज तगड़ी जंपर ले चित कावरा। तक तक तेरा सूट समा तू जच्चरता मैं घाघरा, जानी मैं तेरी लाज तगड़ी जंपर ले चित कावरा। बेबी तेरे बर्थडे पे तन हुक्का प्यावेंगे, सोने में गड़वा के लू तेरा कुक्का लावेंगे।
क्यों रोहित, मेरे को समझ में नहीं आ रहा, तू मुझे दबा रहा है कि मेरे ऊपर बैठ के गाना गा रहा है? झम फर्श काबरा काबरा ये क्या कर रहे हो बैठे बैठे? इतने छोटे से हो, गाना बड़े बड़े गाते हो। उठो, उतरो नीचे, लग रही है एक जगह बैठ के रह गए हो, ऐसे दबाते हैं क्या?
अरे काकी आप बैठा रहने दो ना मेरे को, अच्छा लग रहा है।
अरे रोहित, वैसे तो मेरे पूरे बदन में दर्द हो रहा है, तू और बैठ बैठ के दर्द दे रहा है, ऐसा कहीं होता है क्या? खुद ही बोल रहा था कि माँ जैसी हो दबा देता हूँ, ऐसे कौन दबाता है? रोहित अच्छा नहीं लग रहा मुझे, उतर जाओ अब सीधे से।
हे भगवान, ये इधर बैठा है दीदी के ऊपर। बताओ, मैंने इसको भेजा था कि मेरे ब्लाउज लेके जल्दी आ जाना, मुझे जाना है थोड़ा काम से, और ये इधर बैठा है। क्यों रोहित? <laughs> इसी वक्त नीचे उतर, बदतमीज कहीं का, ही ही हू हू कर रहा है बेशरम लड़का, शर्म नाम की चीज नहीं है, नीचे उतर।
अरे क्या हुआ बबीता बहन जी, रहने दो, बच्चे हैं। हम ही ने बोला था, थोड़ा दर्द हो रहा था, पता नहीं आज क्या हुआ, थकान सी हो रही थी तो हम ही ने बोल दिया था। तो वो बच्चे हैं, अब उनको क्या पता कि कैसे दबाया जाता है, वो बैठ के खेलने लगा।
अरे पार्वतिया, तुम नहीं जानती हो, ये बच्चे हैं, जितना सर चढ़ाओ ना उतना ही बर्बाद होते हैं। ये बहुत बेशरम है, ये बहुत शैतानी करता है, हम इससे तंग आ चुके हैं, जहाँ देखो वहीं शैतानी करता है।
आइए आइए बबीता बहन जी, बैठ लीजिए थोड़ी देर।
रोहित तू एक काम कर, चल घर पहुंच, और बेबी घर में लेटा है अकेले, ठीक है, और देखे रहना वो जग ना पाए, और सीधे घर ही जाइयो, इतना याद रखना वरना सोच लेना, समझ रहा है ना तू? इधर उधर अगर कहीं भी गया ना तो फिर मेरी मार से तो बचने से रहा तू, आज तेरी खैर नहीं है। वैसे तूने आज अपनी काकी को बहुत परेशान किया है ना?
मम्मी मैं नहीं जाऊंगा, मैं आपके साथ चलूंगा, मेरे को डर लगता है, अकेले मैं नहीं जाऊंगा।
अच्छा ज्यादा मत बन, अभी कैसे अकेले आ गया था तू? जब मैंने बोला था काकी के यहाँ से ब्लाउज ले आ, तब उचक के आ गया था। ज्यादा तूने बोला ना, सीधे साधे चला जा, जैसे मैं बोल रही हूँ, जैसे आया था वैसे ही चला जा, घर में कोई नहीं है, ठीक है? तेरी बहन छोटी अकेले लेटी हुई है झूले में, वरना ऐसा दिया हचक के होश खराब हो जाएगा। अब बता तू सीधी तरह जा रहा है या नहीं? हुँ? बोल, जा रहा है ना?
हाँ हाँ जा ही रहा हूँ।
अरे बबीता बहन, इतना बच्चों को नहीं डांटा जाता है, तुम ज़रूरत से ज़्यादा डांट देती हो। अरे बच्चे हैं, थोड़ी मौज मस्ती तो करते रहते हैं। हमारे घर में देखो अभी तो नहीं है, जब आ जाएंगे ना तब किचिर पिचिर किचिर पिचिर मचा के रखेंगे। हम तो सोचते हैं हमारी बहू के कब बच्चे हो जाए, अभी लेकिन कोई <laughs> दिखा दिखता नहीं है बच्चे वाला ऐसा।
अरे पार्वतिया पूछो ना, ये बच्चे तो पूरा दिन नरक मचाए रहते हैं, नरक। एकदम से जीना हराम कर दिया है। वो कहावत तो सुनिए, बच्चे हैं तो भी दिक्कत, ना हो तो भी दिक्कत। तुम कहीं निकल भी नहीं पाते हैं, सोच लो, पूरा दिन घर में ही गुजर जाता है। एक कोई पोटी कर रहा है तो कोई सुसु कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कहीं किसी कपड़े गंदे हो रहे हैं, कहीं कुछ हो रहा है, खाना बनाना है, रोहित को स्कूल भेजना है, ये करना है, रोहित के पापा ऑफ़िस जा रहे हैं, उनको देखना है, टिफ़िन देना है। पूछो ना, पूरे दिन एकदम से चक्री रहते हैं हम।
अरे ये तो लगा ही रहता है, जब मेरे बच्चे छोटे थे तो यही हाल मेरा भी था, है? मैं भी परेशान हो जाती थी, बहुत काम लगता था, मैं तो सिलाई करती थी। तो सोचो अगर जिस दिन सिलाई ज़्यादा आ जाती थी ना तो पागल हो जाती थी। अब तो मेरे बच्चे बड़े बड़े हो गए हैं, बहू भी आ गई हैं, लेकिन बहुएँ आ ज़रूर गई हैं, हरकतें वही बच्चों वाली हैं, पूरे दिन तंग किए रहती हैं। अभी मेरे देखो बदन में दर्द हो रहा था, बड़ी बहू को बुलाया, थोड़ा बहुत सुना के चली गई, इसको ज़्यादा प्यार करती हो, मुझको नहीं करती हो, छोटी वाली को करती हो, पूरा दिन किच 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 मेरे घर में मचा रहता है। अब क्या किया जाए, बच्चे हैं, सुनना पड़ता है।
हाँ पार्वतिया, सो तो है, लगा ही रहता है। और हाँ ये पूछ रहे थे, हमें थोड़ा काम से जाना था रिश्तेदारी में, तो ब्लाउज बने मेरे कि नहीं?
ब्लाउज बन तो गए हैं और तुरपाई रह गई है, हुक लगाना रह गया है। बैठो जब तक चाय नाश्ता करो, वो भी कर दूंगी, ना होगा तो मैं सुनता बहू से कह देती हूँ, वो कर देगी, तो हाथों हाथ लिए जाना।
अच्छा अच्छा ठीक है, चाय नाश्ते की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं इंतज़ार कर लूँगी। और तुम काज बटन करवा दो जल्दी से, मुझे जाना है।
अरे नहीं नहीं, बिना चाय नाश्ते कहाँ बनता है। अब आप हमारे घर में चाय नाश्ता नहीं करेंगे तो हम आपके घर में कैसे करेंगे बताइए। लक्ष्मी इधर आओ।
हाँ बोलो माँ जी, क्या है?
बेटा ये आंटी जी आई हैं, इनके ब्लाउज में काज बटन रह गया है, थोड़ा सा तुरपाई रह गई है, तो वो करके देना है। जब तक वो करवाते हैं हम सुनता से, तब तक तुम चाय नाश्ता का प्रबंध करो और आंटी जी के लिए लेके आओ, ठीक है?
माँ जी सुनता से कह दो, क्योंकि मेरे सर में इतना दर्द हो रहा है कि मैं कुछ बता नहीं सकती, और मुझसे दोबारा कोई काम मत बताना माँ जी।
हैं? तुम कैसी हो, अपनी सास से कैसे बात कर रही हो? बदतमीज कहीं की, ऐसे सास से बात की जाती है? तुम्हारी माँ नहीं है क्या? अपने माँ से ऐसी बात करती हो क्या? हमारे सामने ऐसे मत बोलना, ठीक है? एक चीज बता दे तुमको, तुम्हारी सास की ना पार्वतिया की गांव में बहुत इज्जत है, लोग बहुत इज्जत से बात करते हैं उससे, हमारी तो हिम्मत नहीं है। और तुम बहू हो कैसी बात करती हो? बदतमीज कहीं की, हमारे सामने मत बोलना, चली जाओ, हमें ना चाय चाहिए ना तुम्हारा नाश्ता चाहिए, निकलो यहाँ से।
जाने कैसी मुँह उठा चली आती है मेरे घर में, अगर अगर ज़्यादा बोलती तो मैं अभी सुधार देती उनको।
पार्वतिया तुम कैसे सुन लेती हो इतनी सारी बातें? डांटा क्यों नहीं करती अपनी बहुओं को?
अरे छोड़ो, बच्चे हैं, सब बोलते रहते हैं, मैं इन सारी चीज़ों को कभी माइंड नहीं करती हूँ, इग्नोर करती रहती हूँ, बच्चा समझ के छोड़ देती हूँ। अब मैं छोटी छोटी बातें दिमाग में लेने लगूंगी तो क्या होगा, उससे लड़ाइयाँ होंगी, इसलिए मैं कभी भी दिमाग में नहीं लेती हूँ।
मम्मी मोहिनी ने पॉटी कर ली।
तू फिर आ गया बहाने बना के, कितना झूठ बोलेगा है? और मैं उसको डायपर पहना के आई थी।
हाँ तो डायपर पहनाई तो डायपर में नहीं करेगा क्या?
अच्छा ठीक है, चलो मैं चलती हूँ। अच्छा पार्वतिया मैं चलती हूँ, मेरी बेटी ने पोटी कर ली है, अब तो जाना ही पड़ेगा। काम करना, ब्लाउज बना के और भिजवा देना किसी के हाथ, ठीक है?
ठीक है ठीक है बबीता जी, ठीक है।